जैहिन केड्स, टेक आउट यूर शब्द लेखन बुक पेज नमबर 23 So kids, जैसे हमने previous classes में दो वर्णों को मिला कर दो वर्णों वाले शब्द बनाना सीखे थे आज हम इस class में तीन वर्णों को मिला कर तीन वर्णों वाले शब्द बनाना सीखेंगे So let's start First of all, we mention the date. Today is 4-8-21. C.A. So Kate, सबसे पहले हम इन तीन वर्णों को पढ़ेंगे और फिर इनको जोइन करके इन middle blue lines में लिखेंगे. तो ये तीन वर्ण कौन कौन से हैं? कलम. कलम. कलम means pen. तो अब हम इस शब्द को इन middle blue lines में लिखेंगे. Like this. कलम. कलम. अब हम नेक्स्ट तीन वर्णों को रीड करेंगे. ब ट न बटन. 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 अब इस शब्द को भी हम इन middle blue lines में लिखेंगे. अब नेक्स्ट तीन वर्णों को रीड करेंगे. म, ह, ल. म, ह, ल. म, ह, ल. महल. महल. महल means palace. तो अब हम इस शब्द को भी हम इन middle blue lines में लिखेंगे. Like this. म, ह, ल. महल. अब नेक्स्ट है. ब, त, ख. बतक. बतक means डक. तो अब हम इस शब्द को भी in middle blue lines में लिखेंगे. अब नेक्स्ट तीन वर्णों कौन से हैं? म, ग, र. मगर. मगर means crocodile. तो अब हम इस शब्द को भी in middle blue lines में लिखेंगे. अब नेक्स्ट तीन वर्ण कौन से हैं? न, ग, र. नगर. नगर means city. Like this. न, ग, र, नगर. अब नेक्स्ट तीन वर्ण कौन से हैं? म, ट, र. मटर. म, ट, र. मटर. जिसकी आपकी मम्मा सबजी भी बनाती हैं. तो हम अब इस शब्द को भी in middle blue lines में लिखेंगे. अब नेक्स्ट तीन वर्ण कौन से हैं? न, ह, र. नहर. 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 नहर means river. तो अब हम इस शब्द को भी in middle blue lines में लिखेंगे. लाइक देस. नहर नहर. सो केट्स अब आपको भी तीन वर्णों को read करना हैं और इनके शब्द बनाने का अभ्यास करना हैं. बाबाए केट्स!